Welcome to BSc Bihar state exam में आपका स्वागत है। यह वीडियो BSssc Inter Level का जो वैकेंसी निकला है उसी के लिए आज हम लोग चैप्टर वाइज कंसेप्ट के रूप में मैथ के important concept ratio and proportion से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं सारे का इस वीडियो में देखने वाले। यह पार्ट वन है। अगर आपका जितना ज़्यादा कमेंट मिलेगा इसका पार्ट टू भी लाएंगे और अच्छे अच्छे प्रश्नों को देखेंगे। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ। वीडियो शुरू करने के पहले चैनल को Subscribe कर ले, साथ में बेल बटन को दबा दे ताकि आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं आज के इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ रेशियो एंड प्रोपोर्शन की। पहला प्रश्न है फिफ्टीन रेशियो ट्वेंटी सेवन का व्युत्क्रमानुपाती क्या होगा, यानी पंद्रह और सत्ताईस का व्युत्क्रमानुपाती पूछ रहा है रेशियो। तो क्या कीजिए, इसको अपोजिट में लिख दीजिए, जैसे एक बटा पंद्रह रेशियो एक बटा सत्ताईस, ठीक। अब इसको क्या कीजिए, क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, यानी सत्ताईस इस साइड आ जाएगा और पंद्रह इस साइड आ जाएगा। अब इसको छोटा फॉर्म में तोड़ दीजिए, यानी तीन से काट देंगे तो तीन पचे पंद्रह, तीन नंबर सत्ताईस, यानी नाइन रेशियो फाइव इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी ऑप्शन फोर इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न क्या कर रहा है, three ratio five ratio two का व्युत्क्रम अनुपाती क्या होगा, यानी ये भी व्युत्क्रमानु पूछ रहा है, यानी तीन रेशियो फाइव रेशियो टू का व्युत्क्रमानुपाती पूछ रहा है। क्या कीजिए, इसको बटा में लिख दीजिए, यानी one by three ratio one by five ratio कितना वन बाई टू। अब देखिए क्या कीजिए, इन तीनों तीन पाँच और दो का एलसीएम लेंगे तो तीन पाँच और दो का एलसीएम जब हम लेंगे तो यह आपको आ जाएगा एलसीएम कितना तीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा, तीस आ जाएगा। तीस से क्या कीजिए, सब में मल्टीप्लाई कर दीजिए। तीस से जब ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे तीस यहाँ लिख देते, तीस यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे और तीस इसमें मल्टीप्लाई करेंगे। अब इसको जब काटेंगे देखिए कैसे हो जाएगा, तीन से कट जाएगा तीस दस मरते, पाँच से तीस कट जाएगा छः मरते, दो से तीस कट जाएगा पंद्रह मरते, यानी दस रेशियो सिक्स रेशियो फिफ्टीन इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी ऑप्शन एक इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट, पहली संख्या दूसरी संख्या से 25% अधिक है, दोनों संख्याओं का अनुपात क्या होगा। पहली जो संख्या फर्स्ट संख्या दूसरी संख्या से क्या है 25% अधिक है। सबसे पहले जानिए 25% का फ्रैक्शन वैल्यू कितना होता है, तो 25% का फ्रैक्शन वैल्यू होता है वन बाई फोर। ये कैसे निकाले, तो 25% का मतलब होता है बटा में सौ, सौ से डिवाइड किए ये कट गया एक बटा चार, यानी 25% का फ्रैक्शन वैल्यू होता है चार। अब क्या कर रहा है, पहली संख्या दूसरी संख्या से 25% अधिक, मान लीजिए दूसरी संख्या चार है, ये दूसरी संख्या चार है तो इसका 25% अधिक एक अधिक है, यानी पहली संख्या कितना है पाँच। अब क्या पूछ रहा है, तो दोनों संख्याओं का अनुपात क्या होगा, यानी फाइव रेशियो फोर पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है, फाइव रेशियो फोर, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी, यानी ऑप्शन दो इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। कौन सा, फाइव रेशियो फोर। नेक्स्ट।
अब दिया गया इसको सिंप्लीफाई करना है। देखिए नौ की पावर कितना दिया गया टू पॉइंट फाइव रेशियो थ्री की पावर कितना दिया गया फोर। हम नौ को तीन के फॉर्म में लिख सकते हैं, काहे नहीं लिख सकते, तीन का स्क्वायर नौ होता है, यानी इसका स्क्वायर कर देंगे, इसकी पावर कितना है टू पॉइंट फाइव, रेशियो कितना है तीन की पावर फोर। अब देखिए तीन की पावर टू इससे मल्टीप्लाई होगा तो कितना, पच्चीस में दो से मल्टीप्लाई होगा तो कितना हो जाएगा पाँच होगा, तीन के पावर पाँच रेशियो तीन के पावर चार, तीन के पावर पाँच को हम क्या लिख सकते हैं, तीन के पावर चार मल्टीप्लाई थ्री, इसमें क्या दिया गया तीन के पावर फोर, तीन के पावर फोर से तीन के पावर फोर कैंसिल हो जाएगा, यानी थ्री रेशियो वन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। कौन सा, थ्री रेशियो वन, यानी ऑप्शन एक इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट, इसका क्या करा है, मिश्र अनुपात क्या होगा। जब भी मिश्र अनुपात पूछे तो जैसे इसको ए ए ए यानी सबसे पहले वाला को पहले मल्टीप्लाई करेंगे, यानी तीन मल्टीप्लाई फोर मल्टीप्लाई फाइव, ठीक, रेशियो उसके बाद वाला, बाद में कितना है फाइव है, फोर थ्री है और सेवन है, five multiply three multiply seven. जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, पाँच से पाँच कैंसिल हो जाएगा, यानी फोर रेशियो सेवन इसका क्या होगा मिश्र अनुपात कितना फोर रेशियो सेवन, यानी ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन सा, ऑप्शन फोर। नेक्स्ट, यदि A ratio B three ratio five है, B ratio C seven ratio two है, तो ए रेशियो सी का मान ज्ञात करना है। देखिए A ratio B ratio C यही ना है, ए रेशियो बी दिया गया तीन रेशियो पाँच, ठीक है, अब बी रेशियो सी दिया गया सेवन रेशियो टू। अब देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो ये देखिए सबसे पहले ये वाला लाइन से इसको मल्टीप्लाई कीजिए, पाँच दूना दस उतार दीजिए, फिर अब इससे नीचे मल्टीप्लाई कीजिए, सात पचे पैंतीस, बी की जगह पैंतीस, अब जो बच रहा है इसको इससे मल्टीप्लाई कीजिए, कितना हो गया सात या इक्कीस, यानी इक्कीस रेशियो पैंतीस रेशियो दस, ये हो गया। अब पूछ क्या रहा है ए रेशियो सी, पहले स्थान पे ए लिखिए, दूसरे स्थान पे सी लिखिए, यानी ए का वैल्यू इक्कीस और सी का वैल्यू कितना हो गया दस, यानी इक्कीस रेशियो दस इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी ऑप्शन ए। क्लियर है। नेक्स्ट, यदि A ratio B five ratio six है, B ratio C three ratio one है, तो A ratio B ratio C का मान ज्ञात करना है। देखिए A ratio B ratio C दिया गया है ना, जैसे देखिए ए की जगह पे दिया गया पाँच, अब बी की जगह पे दिया गया कितना छः, आगे क्या कर रहा है बी रेशियो सी, बी की जगह पे यहाँ पे तीन दिया गया और सी की जगह पे यहाँ पे वन दिया गया। देखिए इसको सेकेंड मेथड बता रहे हैं, देखिए यहाँ पे बी छः है, यहाँ पे बी तीन है, क्यों नहीं इसमें अगर हम दो से मल्टीप्लाई कर दे तो तीन दूना छः हो जाएगा ये। देखिए इसमें दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए ए की जगह पे तो पाँच है, बी की जगह पे यहाँ पे छः तो छः आ गया, इसमें मल्टीप्लाई दो से किए तो तीन दूना छः हो गया, और सी में दो से मल्टीप्लाई वन में दो से मल्टीप्लाई होगा तो कितना आ जाएगा दो, यानी five ratio six ratio two इसका करेक्ट आंसर होगा। Five ratio six ratio two यानी ऑप्शन बी। अगर आप ऐसे भी निकाल सकते हैं यानी five ratio six three ratio one, इसको जब सॉल्व कीजिएगा इससे मल्टीप्लाई कीजिएगा सिक्स, इससे नीचे मल्टीप्लाई होगा छः तिया अठारह, और इससे ये मल्टीप्लाई होगा पाँच तिया पंद्रह। जब इसको छोटा फॉर्म में कीजिएगा तो तीन से काट दीजिएगा, तीन पचे पंद्रह, तीन छः अठारह, तीन दूना छः, यानी five ratio six ratio two यहाँ से भी आप फाइंड आउट कर सकते हैं। क्लियर है। नेक्स्ट, यदि ए बी का दो बटा तीन भाग है, यदि ए जो है क्या है बी का कितना है दो बटा तीन भाग है, ठीक है, लिख सकती ए रेशियो बी यानी ए बटा बी कितना होगा दो बटा तीन, ठीक। आगे क्या कह रहा है, आगे कह रहा है कि बी सी का पाँच बटा दो गुना है, बी जो है क्या है सी का कितना पाँच बटा दो गुना, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, यह हमें रेशियो बी बटा सी कितना आ गया five by two, five by two. आगे क्या कर रहा है ए रेशियो सी का मान ज्ञात कीजिए। अब देखिए A ratio B ratio C निकाल सकते हैं, काहे नहीं निकाल सकते, ए की जगह पे दो है, बी की जगह पे यहाँ पे तीन है, यहाँ बी की जगह पे फाइव है और सी की जगह पे यहाँ कितना है दो। और जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो इसको इससे मल्टीप्लाई कीजिएगा तीन दूना छः, इसको नीचे वाले से मल्टीप्लाई कीजिएगा पाँच तिया पंद्रह, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई कीजिएगा तो पाँच दूना दस, ठीक हो गया। अब इसको छोटा फॉर्म में भी लिख सकते हैं, नहीं तो ऐसे ही छोड़ देंगे। आगे क्या करा, ए रेशियो सी का वैल्यू ज्ञात कीजिए, ए का वैल्यू दिया गया है दस, सी का वैल्यू दिया गया है छः। जब इसको छोटा फॉर्म में कीजिएगा तो ये दो से कट जाएगा, दो पच्चीस दस, दो तिहाई छः, यानी फाइव रेशियो थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी ऑप्शन सी यानी तीन नंबर इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट, यदि ए बी का तीन बटा सात गुना, यदि ए जो है क्या है बी का तीन बटा सात गुना यानी सात बटा तीन गुना, यानी इसको लिख सकते ए बटा बी बराबर कितना हो गया सेवन बाई थ्री। क्लियर है। आगे क्या कर रहा है, बी जो है सी का कितना है दो बटा पाँच भाग है, ठीक। अब देखिए बी बटा सी हम लोग लिख सकते हैं कितना दो बटा पाँच। आगे क्या करा है A ratio B ratio C का मान ज्ञात करना है, तो वही बात है। अब हम लोग क्या करेंगे A ratio B ratio C कर सकते हैं। ए की जगह पे सात है, बी की जगह पे तीन है, आगे देखिए बी की जगह पे यहाँ पे दो है और सी की जगह पे पाँच है। जब इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे, जब इससे मल्टीप्लाई होगा तो ये हो गया पाँच तिया पंद्रह, इन दोनों से मल्टीप्लाई होगा तो तीन दूना छः, इन दोनों से मल्टीप्लाई होगा तो सात दूना चौदह, यानी चौदह रेशियो छः रेशियो पंद्रह आ गया, यानी ऑप्शन फोर यानी इसका करेक्ट आंसर होगा कौन सा, चौदह रेशियो छः रेशियो पंद्रह। क्लियर है। नेक्स्ट, यदि इस तरह का जब भी फॉर्मेशन दिया हो तो आपको क्या करना है, टू ए बराबर थ्री बी बराबर फोर सी, जिसका वैल्यू ज्ञात करना है उसको भूल जाइए, यानी हमको अगर ए का वैल्यू ज्ञात करना है तो इस वाले भाग को भूल जाइए, बचा हुआ कितना, तीन और चार का मल्टीप्लाई कीजिए, यानी ए की जगह पे हम लोग लिखेंगे कितना, तीन गुनी चार यानी बारह, ठीक। बी की जगह पे हमको लिखना हो तो बी वाले को भूल जाइए, बचा कितना, दो और चार का मल्टीप्लाई कीजिए, इसको दो और चार का यानी चार दूना आठ, ठीक। सी का वैल्यू निकालना है तो इसको भूल जाइए, बचा कितना, तीन और दो को मल्टीप्लाई कीजिएगा, तीन दूना छः यानी कितना हो गया बारह रेशियो आठ रेशियो सिक्स, यानी अब क्या करें, इसको छोटा फॉर्म में तोड़ दीजिए, यानी दो से काट देते छः दूना बारह, चार दूना आठ, तीन दूना छः, यानी six ratio four ratio three इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी ऑप्शन थ्री इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट, यदि A ratio B, B ratio C, C ratio D हो तो ए रेशियो डी का वैल्यू ज्ञात कीजिए। अब देखिए इसको जब भी इतना बड़ा प्रश्न हो तो इसको छोटे फॉर्म में तोड़ के बना सकते हैं। का क्या रहा है कि इसको सिंप्लीफाई करके रेशियो में लिखना है, तो देखिए सबसे पहले आप क्या कीजिए, ए रेशियो बी का वैल्यू लिखा हुआ है कितना, A ratio B, A ratio B कितना दिया गया, दो रेशियो वन, ठीक। और क्या दिया, B ratio C, B ratio C का वैल्यू दिया गया थ्री रेशियो फोर। अब इसको सिंप्लीफाई फॉर्म में लिख सकते हैं कैसे, देखिए या तो पहले वाला में तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सिंप्लीफाई फॉर्म में हो जाएगा, या तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके। सबसे अच्छा हमको क्या लगता है कि ऊपर वाले में क्यों ना हम तीन से मल्टीप्लाई कर दें, क्यों, क्योंकि यहाँ बी की जगह पे वन है, यहाँ बी की जगह पे तीन है। ऊपर वाला में अगर हम तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या होगा, तीन दूना छः, तीन और सी की जगह पे चार तो है ही, ठीक। आगे क्या कर रहा है, C ratio D, C ratio D का वैल्यू दिया गया, सी रेशियो डी यह दिया गया सिक्स रेशियो फाइव, कितना, सिक्स रेशियो फाइव, ऊपर चार है नीचे छः है, हम दोनों को बराबर करना है, चार और छः का एलसीएम देखा जाए तो ये कितना होता है, बारह होता है। तो क्यों ना ऊपर वाला में हम लोग तीन से मल्टीप्लाई कर दे तो तीन चक्का बारह हो जाएगा, और नीचे वाला में दो से मल्टीप्लाई कर दे तो छः दूना बारह हो जाएगा, यानी इसका पोजीशन सेम हो जाएगा। जब पोजीशन सेम कर देंगे तो आसानी से इसको क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं, यानी छः अठारह, तीन तिहाई नौ, चार ते बारह, पाँच दूना दस, क्योंकि ये छः दूना बारह हो गया, यहाँ मल्टीप्लाई होगा दो से तो पाँच दूना दस हो जाएगा। आगे क्या कर रहा है, ए रेशियो डी का वैल्यू ज्ञात कीजिए, यह ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी और ये डी। अब हमसे जो पूछ रहा है ए रेशियो डी का वैल्यू ज्ञात कीजिए, ए रेशियो डी, ए की जगह पे अठारह है, डी की जगह पे दस है, यानी अठारह रेशियो दस, जब इसको काटिएगा तो नौ रेशियो फाइव आ जाएगा। कितना, नौ रेशियो फाइव, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन एक इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। कौन सा, ऑप्शन एक। क्लियर है। नेक्स्ट दिया गया, इसको भी क्या करना है, सिंप्लीफाई करना है A ratio B ratio C ratio D में। अब देखिए ए रेशियो बी कितना दिया गया है, यह देखिए नाइन रेशियो फाइव दिया गया है, ठीक, और बी रेशियो सी दिया गया है कितना, बी रेशियो सी दिया गया है आपको three ratio one, three ratio one. अब देखिए ये तीन है, ये पाँच है, क्यों ना हम इसको बराबर कर ले। बराबर करने के लिए इसमें हमको तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और नीचे वाले में हमको क्या चीज़ से दो पाँच से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो बराबर हो जाएगा। यानी जब ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे तो A ratio B ratio C का वैल्यू आ जाएगा कितना, नौ तिया सत्ताईस, पाँच तिया पंद्रह, इधर देखिए पाँच से मल्टीप्लाई हुआ पंद्रह, पाँच में एक से मल्टीप्लाई हुआ था कितना हो गया पाँच, यानी A ratio B ratio C का वैल्यू आ गया। अब क्या कर रहा है, सी रेशियो डी का दिया गया दो रेशियो तीन, यानी सी रेशियो डी का वैल्यू कितना दिया गया दो रेशियो तीन। अब देखिए सी यहाँ पाँच है, यहाँ दो है, तो क्या कीजिए ऊपर वाले में हम दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ऊपर वाले में दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्लियर है, और नीचे वाले में पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो पाँच दूना दस हो जाएगा, ऊपर वाला भी दस हो जाएगा। अब देखिए दो से मल्टीप्लाई किए तो सत्ताईस दूना कितना हो गया, सात दूना चौदह, दो दूना चार, एक पाँच चौवन, पंद्रह दूना तीस, पाँच दूना दस, और कितना हो गया पाँच दूना दस हो गया, पाँच तीन पंद्रह हो गया। क्लियर। आगे क्या पूछ रहा है, तो A ratio B ratio C ratio D आ तो गया, A ratio B ratio C ratio D का वैल्यू तो आ गया। अब या तो इसको छोटे फॉर्म में लिख दीजिए या यही फॉर्म आ रहा है, तो यानी ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा कि कौन सा, चौवन रेशियो तीस रेशियो दस रेशियो फिफ्टीन। क्लियर है। यानी सबसे अच्छा क्या काम करना है हमको, इसको बराबर कर लेना है, किसको जो कॉमन हो उसको हमको क्या करना होता है, बराबर करना रहता है, बस। क्लियर है। नेक्स्ट, यदि ए बी का तीन बटा सात भाग है, यदि ए जो है क्या है, बी का तीन बटा सात भाग है, यानी बी का तीन बटा सात, कहने का मतलब ए बटा बी लिख सकते हैं, ए बटा बी बराबर कितना हो गया थ्री बाई सेवन। ठीक, आगे क्या करा है, बी जो है सी का कितना है दो बटा तीन भाग है, ठीक है, यानी बी बराबर बी बटा सी लिख सकते हैं कितना दो बटा तीन। आगे क्या करा है, सी डी का एक बटा दो भाग है, सी जो है एक लाइन और कर रहा है, सी जो है वह क्या है डी का एक बटा दो भाग है। क्लियर, यानी सी बटा डी हम लोग लिख सकते हैं कितना वन बाई टू।
तो ए रेशियो डी का वैल्यू ज्ञात करना है। अब देखिए सबसे पहले इसको रेशियो फॉर्म में आसानी भाषा में लिख लेते हैं, जैसे A ratio B ratio C, यहाँ तक हम पहले काम करेंगे। यानी यहाँ ए की जगह पे तीन है, बी की जगह पे सात है, इस रेशियो के हिसाब से यहाँ बी की जगह पे तीन है और सी की जगह पे बी की जगह पे यहाँ पे दो है और सी की जगह पे कितना है, तीन है। अब देखिए यहाँ सात है, यहाँ दो है, तो इसको बराबर करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, ऊपर वाला में हमको दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, नीचे वाला में सात से मल्टीप्लाई करेंगे तो बराबर हो जाएगा। दो से मल्टीप्लाई होगा तो ये कितना हो जाएगा, तीन दूना छः हो जाएगा, सात दूना चौदह हो जाएगा और सात या इक्कीस हो जाएगा। यानी A ratio B ratio C तक का कंप्लीट हो गया। और C ratio D, C ratio D कितना दिया गया, एक रेशियो दो, यानी एक रेशियो दो, यानी सी की जगह पे यहाँ पे इक्कीस है, यहाँ एक है, तो इसको इक्कीस बनाना आसान है क्योंकि इसमें इक्कीस से मल्टीप्लाई कर देंगे। जब इक्कीस से मल्टीप्लाई होगा नीचे वाला में तो ऊपर आ जाएगा छः आ जाएगा, चौदह आ जाएगा, इक्कीस आ जाएगा और इक्कीस दूना कितना होगा, बयालीस आ जाएगा। अब क्वेश्चन क्या कर रहा है, ए रेशियो डी का वैल्यू ज्ञात कीजिए। ए की जगह पे छः है, डी की जगह पर बयालीस है, छः से बयालीस कट जाएगा सात मरते, यानी वन रेशियो सेवन इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन सा, वन रेशियो सेवन, यानी ऑप्शन फोर इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट, अब क्या कर रहा है, ए बी का दो बटा पाँच भाग है, ए क्या है, बी का दो बटा पाँच, वही बात है, ऐसे ही फॉर्म में लिखिए ए बटा बी कितना लिख सकते हैं, दो बटा पाँच। आगे क्या कर रहा है, बी जो है सी का कितना है, तीन बटा चार भाग है, यानी इसको भी वही फॉर्म में लिख सकते हैं, बी बटा सी बराबर कितना लिख सकते हैं, थ्री बाई फोर। आगे क्या कर रहा है, सी आगे एक और फॉर्म कर रहा है, सी जो है वह क्या है, डी का कितना दो बटा तीन भाग है, इसको भी लिख सकते हैं सी बटा डी बराबर कितना लिख सकते हैं, दो बटा तीन। अब क्या कर रहा है, A ratio B ratio C ratio D का वैल्यू ज्ञात कीजिए। अब देखिए हम लोग लिख सकते हैं A ratio B ratio C, A की जगह पे दो है, बी की जगह पे कितना है पाँच, यहाँ बी की जगह पे तीन है और सी की जगह पे कितना है चार। देखिए यहाँ पाँच है, यहाँ तीन है, तो इसको बराबर कर लेते तो बराबर करने के लिए ऊपर में तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसको बराबर करने के लिए इसको पाँच से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, बराबर हो जाएगा। जब तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन दूना छः, पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच तिहाई पंद्रह हो गया, अब पाँच का बीस, यानी six ratio fifteen ratio twenty C तक आ गया। अब हमको डी का वैल्यू भी निकालना है, तो इसमें डी का रेशियो कितना है, देखिए सी रेशियो डी दिया गया दो बटा तीन, यानी सी की जगह पे यहाँ पे दो है और डी की जगह पे कितना है तीन है, यानी ऊपर बीस है नीचे दो है, तो नीचे वाला में हम अगर दस से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो यह बराबर हो जाएगा। क्लियर। अब देखिए अब निकल गया A ratio B ratio C ratio D, यानी ए की जगह पे तो छः है, बी की जगह पे कितना आ गया पंद्रह, सी की जगह पे आपको कितना है बीस है और डी की जगह पे कितना दस से यहाँ मल्टीप्लाई, यहाँ भी दस से मल्टीप्लाई तीस हो गया, यानी छः रेशियो पंद्रह रेशियो बीस रेशियो तीस इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी ऑप्शन वन इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट, अब क्या करा, यह बड़ा सा इक्वेशन दिया गया यानी A ratio B ratio C, यह कितना दिया गया दो रेशियो तीन रेशियो पाँच, ठीक। आगे क्या करा है, C ratio D ratio E दिया गया है कितना चार रेशियो एक रेशियो सात। अब देखिए सी की जगह पे यहाँ पे क्या है, यहाँ पाँच है और यहाँ चार है, तो दोनों को बराबर करना होगा। तो दोनों को बराबर करने के लिए इसमें अगर हम चार से मल्टीप्लाई कर दे तो बीस हो जाएगा और इसमें अगर हम पाँच से मल्टीप्लाई कर दे तो भी बीस हो जाएगा, यानी ऊपर वाला में चार से मल्टीप्लाई करना होगा, नीचे वाला में पाँच से। तो जब चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार दूना आठ, चार थे बारह, पाँच चौका बीस, पाँच एकम पाँच, पाँच से इससे मल्टीप्लाई हुआ पाँच एकम पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस। क्लियर, यानी A ratio B ratio C ratio D का आ गया आठ पन आठ बारह बीस पाँच और पैंतीस, यानी ऑप्शन दो इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट, ये भी बड़ा सा इक्वेशन, इसको भी आसान भाषा में आप लोग लिख सकते हैं। जैसे देखिए क्या कर रहा है, A ratio B ratio C ratio D, ये दिया गया दो रेशियो तीन रेशियो एक रेशियो फाइव, ठीक। आगे क्या कर रहा है, D ratio E ratio F तक दिया गया, यह दिया गया तीन, यह ई दिया गया पाँच और एफ दिया गया चार। अब देखिए यहाँ पे देखिए डी के जगह पे यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा यहाँ पाँच है और यहाँ तीन है, तो क्यों ना ऊपर वाला में हम तीन से मल्टीप्लाई कर दे तो ये पंद्रह बन जाएगा और नीचे तीन को अगर हम पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो पंद्रह बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। जब ऊपर तीन से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो देखिए क्या हो गया, तीन दूना छः, तीन चार नौ, तीन एकम तीन, पाँच चार पंद्रह, यहाँ तक कंप्लीट हो गया, पाँच चार पंद्रह, पचास पच्चीस, पाँच चौका बीस। क्लियर। अब क्या पूछ रहा है क्वेश्चन में, क्या पूछ रहा है, बी रेशियो ए, यानी बी की जगह पे कितना है नौ, ए की जगह पे कितना है छः, ठीक है। उसके बाद पूछ क्या रहा है, डी, डी की जगह पे कौन सा आ गया, डी की जगह पे यहाँ पंद्रह आ गया, ठीक, उसके बाद पूछ रहा है सी, सी की जगह पे कितना आ गया, तीन आ गया, ठीक। उसके बाद पूछ रहा है ई, ई की जगह पे कितना है पच्चीस और एफ की जगह पे कितना है बीस, यानी इसको जब यही इसका क्या होगा नौ रेशियो सिक्स रेशियो पंद्रह रेशियो थ्री रेशियो पच्चीस रेशियो बीस, यानी इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन थ्री। क्लियर है, क्योंकि इसका जो रेशियो जो दिया गया अलग अलग फॉर्मेट के साथ दिया गया और उसको उसी तरह से हमको क्या करना होगा, अरेंज करना होगा। क्या करना होगा, अरेंज करना होगा। क्लियर है। नेक्स्ट, अब दिया गया है इसमें x का वैल्यू ज्ञात कीजिए, यानी one by sixty three ratio one by twenty one ratio समान अनुपात one by x ratio one by x नहीं, सीधे x ratio one by eight, कितना है वन बाई एट। अब देखिए जब भी इस तरह का रेशियो तो अंदर वाला को अंदर वाले से मल्टीप्लाई करते, अंदर वाले कहने का मतलब क्या हुआ, इन दोनों को इन दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे और ये बाहर वाला है इनको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे देखिए one by twenty one multiply x, ठीक, बराबर one by sixty three multiply one by eight. Clear, इक्कीस से तिरसठ कट जाएगा तीन मरते, यानी x का वैल्यू कितना आ जाएगा एक बटा आठ थ्री चौबीस, एक बटा चौबीस एक्स का वैल्यू आपको आ जाएगा। यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन वन इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। कौन सा, ऑप्शन वन। क्लियर है। नेक्स्ट, या जो दिया गया प्रत्येक पद में क्या जोड़ा जाए कि नई संख्या एक समान अनुपाती हो जाए। जब भी इस तरह का प्रश्न आए तो आपको ऑप्शन का प्रयोग करना होगा, लेकिन इसको बनाएंगे कैसे, समान अनुपात आ जाए, यानी तेरह में हमको क्या जोड़ना है सो, और पैंतालीस में क्या जोड़ेंगे सो, वही सेम संख्या जोड़ेंगे, वह जो रेशियो बनेगा वह अठारह प्लस एक्स बटा साठ प्लस एक्स के समान अनुपात में हो जाएगा। जब इसको पुटअप करेंगे, वैल्यू x की जगह पे वन रखेंगे, पहला ऑप्शन यूज कर रहे हैं, यानी x की जगह पे वन पुट करेंगे तो तेरह एक चौदह हो जाएगा, नीचे पैंतालीस और एक छियालीस हो जाएगा, ठीक। और इसको देखेंगे अठारह एक उन्नीस हो जाएगा, साठ और एक इकसठ हो जाएगा। क्या यह कट रहा है, समान अनुपात बन रहा है, नहीं बन रहा है, तो ये ऑप्शन तो गलत है। ऑप्शन बी का यूज करेंगे, यानी x की जगह पे तीन रखेंगे तो तेरह और तीन कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, पैंतालीस और तीन कितना हो जाएगा, अड़तालीस हो जाएगा, यानी सोलह बत्तीस सोलह अड़तालीस, एक बटा तीन इसका वैल्यू आ जाएगा, कितना एक बटा तीन। इधर पुट करेंगे तो अठारह और तीन इक्कीस हो जाएगा और साठ और तीन तिरसठ हो जाएगा, ये भी कट जाएगा कितना एक बटा तीन, यानी समान अनुपात का रेशियो बन रहा है वन रेशियो थ्री, यानी वो इस समान अनुपात बन रहा है, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। कौन सा, ऑप्शन बी। क्लियर है। नेक्स्ट, अब क्या करा है 2.4 तथा 3.6 का प्रथम समान अनुपाती क्या होगा। अब इस तरह का क्वेश्चन जब भी आए तो आप लोग क्या करते हैं, ये फॉर्मूला याद कर लेते बी स्क्वायर बाई सी। प्रथम समान अनुपाती क्या होता है बी स्क्वायर बाई सी। लेकिन ये बनाएंगे कैसे, जैसे जब भी कोई पूछे तो पहला स्थान पे मान लीजिए जो समान अनुपाती पूछे वह लिख लीजिए। मान लीजिए प्रथम समान अनुपात पूछा तो ए पूछ रहा है, ए रेशियो बी की जगह पे कितना दिया गया 2.4। ठीक, समान अनुपाती का जब भी बात करें तो समान अनुपात का चिन्ह 2.4 आ गया इसके साथ, फिर 2.4 मल्टी रेशियो कितना 3.6। अब क्या करता है, हमने अभी पढ़े अंदर वाले को अंदर वाले से गुना करते हैं, यानी 2.4 को 2.4 के साथ गुना करेंगे और ए को 3.6 के साथ गुना करेंगे, यानी पहला समान अनुपाती ए हमको निकालना है। तो पहला समान अनुपाती निकालने के लिए ए मल्टीप्लाई 3.6 बराबर कितना होगा 2.4 मल्टीप्लाई कितना 2.4। जब इसको ए का वैल्यू निकालिएगा तो ए बराबर कितना हो जाएगा 2.4 मल्टीप्लाई 2.4 डिवाइड बाय कितना हो गया 3.6। जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो पॉइंट से पॉइंट हट गया, बारह दूना चौबीस, बारह तिहाई छत्तीस, तीन से कट जाएगा, तीन से कट जाएगा आठ मरते आठ थी चौबीस पॉइंट आठ, यानी आठ दूना सोलह यानी वन पॉइंट सिक्स, यानी ए का वैल्यू कितना आ गया वन पॉइंट सिक्स, यानी तृतीय प्रथम समानुपाती क्या हो गया बी हो गया। यानी जब भी ऐसे प्रश्न आए तो आपको क्या करना है, जो भी पूछे पहला समानुपाती पहले पोजीशन को हमको मान लेना है। ऐसे इसका फॉर्मूला क्या होता है बी स्क्वायर बाई ए, क्या होगा बी स्क्वायर बाई क्या होता है C, B square by C होता है क्या प्रथम समानुपाती। प्रथम, प्रथम समान अनुपाती का फॉर्मूला क्या होगा बी स्क्वायर बाई सी। प्रथम ए तो नहीं है, ये बी है और ये सी है, यानी बी स्क्वायर बाई सी इसका कर देंगे। क्लियर है। नेक्स्ट, अब क्या करें, इसका मध्य समान अनुपाती क्या होगा। अब पूछ रहा है बीच वाला समान अनुपाती क्या होगा। जब भी बीच वाले पूछे तो ये पहला दिया गया है, यह ए दिया गया है और ये सी दिया गया, बीच वाला हमको पूछ रहा है तो ए की जगह पे तो दिया गया सात, मध्य यानी बीच वाला ए है, समान अनुपाती का चिन्ह, फिर ए लिखेंगे और उसके बाद क्या लिखेंगे, सी की जगह पे अट्ठाईस दिया गया। ठीक, अब मध्य समान अनुपाती अंदर वाला अंदर वाला से गुना होगा, बाहर वाला बाहर वाला से गुना होगा। ए में ए से मल्टीप्लाई करेंगे बराबर कितना होगा सात गुने अट्ठाईस। जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो ए स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, रूट ए स्क्वायर बराबर सात गुने अट्ठाईस। ठीक है, यानी ए बराबर कितना हो जाएगा रूट अंडर सात, अट्ठाईस को लिख सकते हैं सात गुने चार, सात चौक अट्ठाईस, सात इससे निकल जाएगा और चार निकल जाएगा दो से, यानी सात दूना चौदह, यानी ए का वैल्यू कितना हो गया फोर्टीन, यानी मध्य अनुपात क्या होगा तीन, यानी मध्य अनुपात का फॉर्मूला क्या होता है रूट रूट अंडर बी सी कर सकते हैं। मध्य अनुपात का फार्मूला रूट अंडर ए सी क्या होता है, ए सी रूट ए सी, यानी जो दिया गया उसको रूट में आप लिख सकते हैं, रूट ए बी कर सकते हैं, रूट ए सी कर सकते हैं, कुछ भी इसका मध्य अनुपात का कर सकते हैं। क्लियर है। लेकिन निकालते कैसे, जब भी मध्य अनुपात का है तो बीच वाले को हम लोग एक्स मान लीजिए और आपको पुटअप कीजिए, आसानी से वैल्यू पुटअप निकल जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट, अब क्या कर रहा है, तृतीय समान अनुपाती। अब हमको पूछ रहा है तीसरा स्थान पे क्या होगा, यानी यह पहला स्थान दिया गया, दूसरा स्थान दिया गया, लेकिन हम तीसरा समान अनुपाती निकालना है, वैसे ही फॉर्म यूज करेंगे। जैसे देखिए जीरो पॉइंट थ्री सिक्स पहला समानुपाती है, फिर दूसरा दिया गया जीरो पॉइंट फोर एट, ठीक, समान अनुपाती का चिन्ह, यानी दूसरे स्थान पे तो जीरो पॉइंट फोर एट ही आएगा, लेकिन हमसे पूछ रहा है तृतीय, यानी यह सी पूछ रहा है, ये सी निकालना है तो अंदर वाला अंदर वाला से गुना होता है, बाहर वाला बाहर वाला से गुना होगा, यानी कितना होगा zero point three six multiply C बराबर कितना होगा zero point four eight multiply zero point four eight, zero point four eight हो गया। अब जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये कितना है, सी बराबर कितना हो जाएगा zero point four eight multiply zero point four eight divide by कितना हो गया पॉइंट थ्री सिक्स, तो पॉइंट से पॉइंट कट गया, बारह बारह चौबीस, बारह छत्तीस, बारह छक अड़तालीस, चार मरते, तीन से कट जाएगा कितना, तीन एकम तीन, तीन का चौदह, तीन छक अठारह, सोलह मरते, यानी पॉइंट रहने दीजिए, दो अंक के बाद पॉइंट है, सोलह चक्कर सोलह बत्तीस सत्तर सोलह चक्कर चौंसठ, सिक्सटी फोर आ गया, दो अंक के बाद पॉइंट था तो पॉइंट सिक्स फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन सा, पॉइंट सिक्स फोर, यानी ऑप्शन वन इस प्रश्न का करेक्ट आंसर होगा। अब पूछा तृतीय समानुपाती निकालने के लिए फॉर्मूला का बात किया जाए तो आप कह सकते हैं बी स्क्वायर बाई ए, क्या कर सकते हैं बी स्क्वायर बाई ए, तृतीय समानुपाती, बी स्क्वायर यानी इसका स्क्वायर कर दीजिए, उसमें ए से डिवाइड कर दीजिए। क्लियर है। अब देखिए अगला प्रश्न क्या कर रहा है, दो संख्या का अनुपात फाइव रेशियो सेवन है तथा उनका योग छः सौ, दो संख्या दिया गया, एक फाइव और दूसरा सेवन, जब इनका योग दिया गया तो सात और पाँच कितना हो गया बारह, बारह यूनिट का वैल्यू दिया गया कितना छः सौ, ठीक, एक यूनिट का वैल्यू कितना हो गया बारह पच्चीस साठ यानी पाँच सौ, बारह पच्चीस साठ पचास हो गया। अब पूछ रहा है इनमें से सबसे बड़ी संख्या कौन है, एक पाँच है दूसरा सात है, तो बड़ी वाली संख्या कितना है सात, यानी एक यूनिट का वैल्यू पचास है तो सात यूनिट का वैल्यू कितना हो गया सात पच्चीस पैंतीस यानी तीन सौ पचास, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन दो इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा, कौन सा तीन सौ पचास। क्लियर है। नेक्स्ट, किसी विद्यालय में लड़के तथा लड़कियों का अनुपात दिया गया, एक तरफ बॉय है एक तरफ गर्ल है, ठीक। इनका रेशियो दिया गया कितना, फाइव रेशियो टू, कितना फाइव रेशियो टू। आगे क्या करें, यदि लड़कों की संख्या 150, ये पाँच यूनिट नहीं है, पाँच की जगह पे यह कितना 150 है, यानी क्या गुना है, पाँच पंद्रह तीस गुना है, ठीक है। तो विद्यालय में कुल कितने विद्यार्थी है, तो विद्यालय में टोटल पाँच के बाद छः सात, टोटल सात यूनिट विद्यार्थी है, यानी एक यूनिट का वैल्यू तीस है तो सात यूनिट का वैल्यू कितना होगा, एक यूनिट का वैल्यू तीस है तो सात यूनिट का वैल्यू कितना होगा, सात गुने तीस, यानी सात या इक्कीस, यानी दो सौ दस विद्यार्थी है, कितना दो सौ दस, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन एक इसका करेक्ट जवाब होगा। जैसे देखिए टोटल विद्यार्थी कितना है, पाँच यूनिट यानी पाँच पंद्रह, यानी टोटल एक में कितना तीस से मल्टीप्लाई किए तो टोटल पाँच छः सात विद्यार्थी, सात में हमको क्या करना हो तीस से मल्टीप्लाई करना हो, सात या इक्कीस यानी दो सौ दस विद्यार्थी, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन एक इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट, कोई धन अजय और विजय में फोर रेशियो थ्री के अनुपात में बांटा गया है। एक तरफ अजय है, एक तरफ विजय है, इनको चार रेशियो तीन में कोई धन बांटा गया, ठीक है। यदि विजय का भाग चौबीस सौ यानी तीन यूनिट का वैल्यू कितना दिया गया चौबीस सौ, ठीक, तीन अठी चौबीस यानी आठ का मल्टीप्लाई किया, आठ तीन चौबीस यानी आठ सौ, यानी इसमें क्या कितना मल्टी आठ सौ गुना है, ठीक है। तो कुल धन कितना है, तो टोटल धन कितना है चार तीन सात यूनिट, तो सात यूनिट को क्या करना आठ से, से मल्टीप्लाई कर देंगे, आठ सती छप्पन, यानी टोटल धन कितना है छप्पन सौ रुपया का बात चल रहा था, कितना का छप्पन सौ रुपया, यानी ऑप्शन एक इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा ऑप्शन एक, क्लियर है। नेक्स्ट, एक स्कूटर तथा टीवी सेट का मूल्य तैतालीस रेशियो अड़तीस है, यानी स्कूटर है और एक है टीवी सेट, ठीक है, इसका रेशियो दिया गया तैतालीस रेशियो अड़तीस, ठीक है। अब क्या कर रहा है, यदि स्कूटर का मूल्य टीवी सेट के मूल्य से पच्चीस सौ रुपया अधिक है, यदि स्कूटर जो है वह कितना अधिक है, अड़तीस तो उनचालीस चालीस तीन तैतालीस यानी पाँच अधिक है, यानी पाँच नहीं करके कह रहा है कि पच्चीस सौ अधिक है, पाँच यूनिट का वैल्यू कितना दिया गया पच्चीस सौ रुपया अधिक है, तो एक यूनिट का वैल्यू कितना हो गया पचास पच्चीस यानी पाँच सौ। अब पूछ रहा है टीवी सेट का मूल्य क्या है, तो टीवी सेट कितना अड़तीस यूनिट है, यानी एक यूनिट का वैल्यू पाँच सौ है, तो अड़तीस यूनिट का वैल्यू निकाल देंगे, इधर अड़तीस से मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच सौ मल्टीप्लाई अड़तीस कितना हो जाएगा आपको तुरंत निकल जाएगा जीरो जीरो आठ पच्चीस चालीस के शून्य हासिल चार पाँच पंद्रह, पंद्रह चार कितना हो गया उन्नीस सौ, यानी उन्नीस सौ इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा, यानी ऑप्शन फोर इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो गया। क्लियर है।
चलिए, thank you for watching this video. ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो पाने के लिए अपने channel BSc Bihar state exam को Subscribe करना ना भूलें। साथ में बेल बटन को दबा दें ताकि आपको प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। लोगों के साथ यह वीडियो शेयर करना भी ना भूलें। जितना ज़्यादा शेयर कीजिएगा आपके साथ उतने अच्छे अच्छे कंसेप्ट का डिस्कशन करने को मिलेंगे। Thank you once again.